हें गाइज वाकम यौल इस वीड में हम बात करेंगे अगर तुम्हारा पीपी एफ अकांड क्लोज हो गया है बंद हो गया है मैचुरिटी से पहले मैचुरिटी का जो इंटर्वल है कि इतना 15 साल है अगर 15 साल से पहले क्लोज हो गया तो उसका एक बहुत बड़ा रीजन यह होता है कि तुमने एक फाइनेंसल एयर में तुमने पैसे को जमा नहीं किया है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे और यह प्राक्टिकल सॉलूशन मैंने खुद ही किया है तो इस वीडियो को तुम जरूर देखो जिससे कि तुम्हें एक राइट इन्फॉमेशन मिले कैसे मैंने इस चीज़ को रीजॉल्व किया पहली बात तो यह कोई भी एकाउंट खोल के मेक शूर किया बहुत बहुत होता है इस इस और में साथ भी ऐस कीविन तुछ विद आएट आड अन्यवेशन अब हो गया है कोई घबराने वाली बात नहीं है तुम्हें क्या करना है बैंक जाना है कहां पर जाना है जिस ब्रांच में तुमने अपना अकाउंट को अपन किया है ठीक है चले एट बहुत है तुम्हें एक एक एप्लिकेश my ppf account account number this and that and because of reason any you know any absurd reason कुछ यह तुम यह तोड़ी बता होगे कि मैं भूल गया था like some issue and all I hadn't managed to pay my amount the minimum amount that's required in a financial year so उसके बाद तुम इसको branch manager को दे देऊगे फिर वो क्या करेगा क्या करेगा वो एक तुम्हे एक slip भी देगा slip में तुम्हे लिखना होता है वो तुम्हे एक slip देगा उसमें तुम्हे 550 रुपीज लेना होता है तो अपना नाम लिखोगे सिनेचर करेगा उसको words नहीं लिखना रहता है that's it ठीक है वो तुम्हें branch manager को submit कर दोगे वो खुदी कि तुम्हें सही कर देगा सही कर देगा मताब सामने वह अच्छा अगर जो सकी nine लगे तो line में लगोगे अर ओफ्कॉस line में लग गये तुम्हारे number आया तुम्हें दिया अच्छा क्या बात है देखेगा त्यक है 550 रुपीज पैनार्यटी भी लगता है पर financial year मालो जैसे तुम दो साल से जो कि it's quite absurd दो साल से मालो अगर तुम नहीं किया हो तो 550 रुपीज एक साल का दूसरे का एक हजार और 50-50 रुपे पर एर के हिसाब से तुमें पेनार्टी भी लगता है तो पर हियर के हिसाब से तुमें 50 रुपेस तुमें देना होगा तुम कर लिए उसके बाद वो डेबित हो जाएगा ठीक है तुमारे अकाउंट से क्योंकि मैं सेविन अकाउंट था तो सेविन अकाउंट से वो डेबित हो ठीक है तो इतना है सही प्रोसेस है तुमें बेसिकल एक अप्लिकेशन लिखना होता है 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 अप्लिकेशन लिखना है तुम अपने बात को कर रहे हो तुमें एक अप्लिकेशन लिखना है फॉर्म फिल अपकर नहीं चोटा सव फॉर्म है उसमें से बिख देता हो नेम लिख देता हो प्राइस कितना दे हो तक इसको समिट करते हो वो अकाउंट उसी समय कर देता है वहार्ली पांच मेर्ड लगता है उसको ठीक है ऐसे यह अगर तुम अपना केरी ओन लगते हो तुम तुम्हारा टन्रेक्शन हो जाता है and there you go, तुम फिर अपना फिर से continue कर सकते हो और तुम्हें चेक करना हो तो अपने SBI के official website पर जाके तुम उसको चेक भी कर सकते हो कि तुम्हारा टन्रेक्शन हो गया है, complete नहीं हो गया, नहीं हो गया है तो यार अच्छा लगा है तो चैनल को तुम्हें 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 बढ़ा है तुम्हें नहीं स्प्राइब करना चाहिए, share करो, like करो, this is me signing off on this radio have it great day